नमस्कार दोस्तों, मैं विनीता Sanskriti IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा चर्चा का विषय है वह है पृथ्वी पर उभरता एक नया महाद्वीप। देखिए, ये जो आप अफ्रीका महाद्वीप को देख रहे हैं, यहाँ से ये टूटकर एक नया महाद्वीप बनने जा रहा है और साथ ही साथ यहाँ पर जो ट्रेंच बनेगा, यानी कि जो रिफ्ट बनेगा, जो खाली जगह बनेगी, वहाँ पर जो है ये लाल सागर और यहाँ पे जो अदन की खाड़ी है, इसमें जो बाढ़ का पानी है, इससे जो बाढ़ आती है उसका जो पानी वहाँ पर भर जाएगा, उससे कहा जा रहा है कि एक महासागर का भी निर्माण होगा। तो चलिए विस्तार पूर्वक देखते हैं कि ये सब कुछ कैसे होगा, क्या इसके पीछे के कारण हैं। तो अभी ये चर्चा का विषय क्यों बना हुआ है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि पूर्वी अफ्रीका का एक हिस्सा जो है कटकर यहाँ से देखिए ये पूरा आपको बताया हुआ है, ये जो हिस्सा है ये पूरा एक कटकर एक अलग से महाद्वीप के रूप में अपने आप को विकसित करने वाला है। और इसके पीछे का कारण क्या बताया जा रहा है, जो हमारी टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, टेक्टोनिक प्लेट जो है क्रमिक तरीके से जो पृथक्करण होता है, यानी कि टेक्टोनिक प्लेट में जो अपसारी संचलन होता है उसके कारण से ऐसा होने वाला है। अब देखो, ऐसा है कि हमारी जो पृथ्वी है, पूरी पृथ्वी जो है सात बड़ी प्लेटों में विभाजित है, जिनमें जो है Africa, North America, South America, Prashant, Eurasian, Antarctica और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ये सात ऐसी प्लेट हैं जिसमें हमारी पूरी जो पृथ्वी है उसे विभाजित किया गया है। और साथ ही साथ इसके अंदर बहुत सारी और भी छोटी-छोटी प्लेट्स हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ की बात अगर हम आपको बताएं तो यहाँ ये पूरी बात हो रही है हमारी अफ्रीकन प्लेट के बारे में। इस अफ्रीकन प्लेट में यहाँ छोटी एक प्लेट है नूबियन प्लेट, नीचे है सोमालियन प्लेट और इधर है हमारी एक अरेबियन प्लेट। तो ये जो नूबियन प्लेट और सोमालियन प्लेट है, इन दोनों प्लेट्स के बीच में जो है अपसारी संचलन हो रहा है। अपसारी संचलन मीन्स क्या कि ये एक दूसरे से इस तरीके से दूर जा रही हैं। जब हम बात करते हैं अभिसारी संचलन की तो एक दूसरे के पास जाती हैं, एक दूसरे के नीचे जाती हैं, लेकिन अपसारी में यानी कि अपसारी में क्या होता है, ये एक दूसरे से दूर जाती हैं। और जिसके कारण क्या होता है, मान लीजिए ये दो प्लेट एक दूसरे के साथ ऐसे जुड़ी हुई हैं, जब ये एक दूसरे से दूर जाएंगे तो क्या होगा, बीच में एक घाटी टाइप बनता जाएगा, बीच में एक खाली जगह बनती जाएगी। अब इस खाली जगह पे क्या होगा, ये जो लाल सागर आप देख रहे हैं और साथ ही साथ यहाँ जो अदन की खाड़ी देख रहे हैं, इन दोनों में जब बाढ़ आएगी तो उसका पानी जो होगा, ये आप एरिया देख रहे हैं, इसे कहा जाता है Afar triangle. इस Afar triangle में इसके बाढ़ का पानी आएगा और यहाँ पूरी जो यहाँ पर जो पूरा ये कट के बनेगा, यहाँ पर जो एक गहरा खाई जैसा बनेगा, वहाँ पर ये पूरा पानी इकट्ठा हो जाएगा और इसके कारण कहा जा रहा है कि एक नए महासागर का भी निर्माण होगा। देखिए यहाँ पर बताया है, वैज्ञानिकों का अनुमान है कि जो अफ्रीका का हॉर्न एरिया है वहाँ पर अफार त्रिभुज में एक नए महासागर का भी निर्माण हो सकता है। तो ये अभी नहीं होगा, इस प्रक्रिया में काफ़ी लंबा टाइम लगता है, क्योंकि हम जानते ही हैं कि जो पृथ्वी के प्लेट्स में संचलन होता है, जो हम प्लेट प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जब हम पढ़ते हैं तो उसमें बहुत लंबा टाइम लगता है, बहुत स्लो प्रोसेस होती है। तो इसमें तकरीबन कितना टाइम लगने वाला है, दस पाँच से दस मिलियन वर्ष का टाइम इसमें लगने वाला है।
अब ये जो अब ये जो अफार त्रिभुज आप देख रहे हैं पूरा किससे जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर ये पूरी जो आप ये वैली देख रहे हैं इसे क्या कहा जाता है, पूर्वी ग्रेट रिफ्ट वैली, पूर्व अफ्रीका की ग्रेट रिफ्ट वैली इसे कहा जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपने समझी। अब देखते हैं इसके प्रमुख बिंदु क्या हैं। देखो, सबसे पहले जो ये स्टार्ट हुआ था, ऐसा माना जाता है कि 2005 में सबसे पहले जो हमारा इथोपिया है वहाँ के रेगिस्तान में 35 मील चौड़ी एक दरार देखी गई थी, 35 मील लंबी एक दरार देखी गई थी। ये देखो, ये हमारा यहाँ पर इथोपिया है, यहाँ पर एक दरार देखी गई थी जो कि कितनी लंबी थी, 35 मील लंबी थी। जब ये दरार आई तो वैज्ञानिकों ने इसका अध्ययन करा, भूवैज्ञानिकों ने, क्योंकि आजकल हमारे पास बहुत अच्छी तकनीक है, जीपीएस तकनीक है, उपकरण है, साथ ही साथ उपग्रह के रडार्स हैं और ऐसी तकनीक हैं जिससे हम पृथ्वी के नीचे की चीज़ों में, पृथ्वी के नीचे संचलनों को, को हम देख सकते हैं। तो क्या हुआ, भूवैज्ञानिकों ने क्या पाया कि नीचे जो हमारी प्लेट्स हैं वो एक दूसरे से दूर हो रही हैं, जिसकी वजह से ये जो आ, हमारी दरार है वो बनी है। तो अब ये माना जा रहा है कि ये अभी जो दरार छोटी सी बनी है ये धीरे धीरे करके बड़ी होती चली जाएगी। वहाँ पर क्या होगा, एक नए पानी का भंडारण होगा, किसकी वजह से, जो लाल सागर है और हमारा जो अदन की खाड़ी है उसमें जो बाढ़ आएगी उसके पानी की वजह से यहाँ पर जो हमने आपको बताया था अफार त्रिभुज है उसमें जो है पानी भरता चला जाएगा और एक महासागर का निर्माण यहाँ पर होगा। तो चलिए इस प्रक्रिया के बारे में जानते हैं। ये प्रक्रिया क्या है, मैंने आपको बताया है कि दो जो प्लेट्स हैं वो एक दूसरे से अलग जा रही हैं। अब होता क्या है, एक कोई भी महासागर बनता है, कोई भी महाद्वीप बनता है, उसकी जो प्रक्रिया होती है वो बहुत ही लंबी होती है और जटिल होती है। उसमें होगा क्या कि महाद्वीपों का विघटन होगा, महासागरीय कटक का निर्माण होगा और भी बहुत सारी चीज़ें धीरे धीरे बहुत स्लो प्रोसेस में चलती रहती हैं और धीरे धीरे जो है एक महाद्वीप अलग बन जाएगा और एक महासागर यहाँ पर कहा जा रहा है कि आने वाले टाइम में एक महासागर और एक महाद्वीप आप देख पाएंगे। इस क्षेत्र में क्या कहा जा रहा है, इस क्षेत्र को कहा जा रहा है कि यहाँ पे जो है मैग्नेटिज्म है, जिसके कारण से हमें ये पता चला है कि पृथ्वी के नीचे जो है संचलन हो रहा है। ये सिर्फ इस मैग्नेटिज्म के कारण पता चला है। और यहाँ पर ये मैग्नेटिज्म किसकी वजह से कहा जाता है, एल्टा अर्ले जो ज्वालामुखी है यहाँ पर, उसकी वजह से यहाँ पे जो है मैग्नेटिज्म है और इसी की वजह से हमें जो है टेक्टोनिक संक्रमण जो नीचे हो रहा है उसके बारे में पूरी जानकारी मिली है। अब देखो यहाँ पर जो हमारी प्लेट का स्थानांतरण हो रहा है, यानी कि जो रिफ्टिंग हो रही है, रिफ्टिंग की प्रक्रिया हो रही है, उसके कारणों के बारे में जो वैज्ञानिक हैं वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि जो पूर्वी अफ्रीका है उसके नीचे जो मेंटल है, जो हमारी पृथ्वी है उसमें क्रस्ट, कोर और मेंटल होता है। तो जो मेंटल है पृथ्वी का वहाँ पर पूर्वी अफ्रीका के नीचे, उसमें जो है बहुत ज़्यादा गर्म चट्टानों का एक विशाल ढेर जो है ऊपर की तरफ उठ रहा है, जिसको इसका एक कारण माना जा रहा है इस रिफ्ट की प्रोसेस का, मतलब कि इनके अलग होने की प्रक्रिया का एक कारण उसे माना जा रहा है। चलिए अब हम देख लेते हैं, हमने बहुत पढ़ लिया कि अफार त्रिभुज है, अफार त्रिभुज है, तो ये अफार त्रिभुज क्या है।
अफार त्रिभुज जो है पूर्वी अफ्रीका का सबसे भौगोलिक रूप से सक्रिय क्षेत्र है। यहाँ पर क्या है, सक्रिय ज्वालामुखी है, नमक की झीलें हैं और साथ ही साथ यहाँ पर जो है लावा की, लावा से बने हुए जो है झील हैं। अब देखो ये जो अफार है इसका नाम अफार क्यों रखा गया है? अफार जो है वहाँ पर एक जनजातीय समूह है जो वहाँ उस क्षेत्र में रहता है जिसके नाम पर इसका नाम जो है अफार है। और इसको त्रिभुज शब्द जो है, त्रिभुज शब्द क्यों कहा गया है कि जहाँ पर जो स्थलाकृति मानचित्र पे हमें देखने को मिलती है वो त्रिकोणीय आकार का प्रतिनिधित्व करती है, इसलिए इस पूरे एरिया को जो है हमने कहा है अफार त्रिभुज। यहाँ पर तीन टेक्टोनिक प्लेट किस प्लेट में समाहित है? तो हमारा जो अफ्रीका की प्लेट है, बड़ी प्लेट जो है, उसमें तीन प्लेट्स हैं, नुबियन, सोमाली और अरेबियन। अब देखो यहाँ पर जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जो सोमाली प्लेट है वो जो हमारी नुबियन प्लेट है और सोमाली प्लेट है वो एक दूसरे से जो है अलग जा रही हैं, जिसकी वजह से हो क्या रहा है कि पृथ्वी की जो परतें हैं वो टूटती जा रही हैं और उनमें खिंचाव बन रहा है, जिसकी वजह से वो टूट रही हैं और पतली होती जा रही हैं। तो ये सारा कारण था। अब देखिए यहाँ पर एक और साथ में अगर हम अफार त्रिभुज को पढ़ रहे हैं तो इसी के साथ में हमें एक और जगह यहाँ पे हम देख लेते हैं, Danakil जो डिप्रेस है, ये क्या है, हमारा जो अफार त्रिभुज है उसके जो पूर्व उत्तरी भाग है उसमें यहाँ पर Danakil नाम का एक डिप्रेशन का एरिया है। ये जो Danakil डिप्रेशन का मैदान है ये इथोपिया के में अफारा त्रिभुज के उत्तर में और साथ ही साथ जो हमारा इट्रिया है, इट्रिया की सीमा के पास स्थित है। और ये जो क्षेत्र है यहाँ पर है क्या, ये पृथ्वी का सबसे गर्म एरिया माना जाता है और साथ ही साथ ये पृथ्वी के नीचे निचले जो क्षेत्र हैं उनमें एक माना जाता है। यहाँ इसको ये ऐसा माना जा रहा है कि ये समुद्र तल से 100 मीटर नीचे है या 330 फीट जो है नीचे है। हमारी पृथ्वी का सबसे निचला स्थान क्या है? डेड सी। डेड सी को कहा जाता है कि सबसे निचला स्थान है और ये कितना है, तो ये जो है ऐसा कहा जाता है कि 428 मीटर के करीब ये है समुद्र तल से ये नीचा है। अब डैनियल मैदान का निर्माण किससे हुआ है, तो यहाँ पर ऐसा कहा जाता है कि ये इतना गर्म है कि यहाँ से कोई भी अगर अंतर्राष्ट्रीय जल का निकाय निकलता है तो वो वाष्पीकृत हो जाता है। ये उसी की वजह से बना है। वहाँ पर जो जल के निकाय थे वो वाष्पीकृत हो गए और वहाँ पे ये Danakil नाम का एक डिप्रेशन का एरिया बना है। यहाँ से इतना गर्म है कि ऐसा कहा जाता है कि यहाँ से कोई भी जल की धारा नहीं निकल सकती। अगर आप यहाँ से किसी भी जल की धारा को प्रवाहित कराएंगे तो क्या होगा, उसका वाष्पीकरण हो जाएगा तुरंत, वो जल वहाँ पर बचेगा ही नहीं। अब इसके आसपास क्या है, पूरा सी का एरिया है, तो यहाँ पर सी वाटर भी आता है। और वो सी वाटर में से अगर आपको ये हो कि वहाँ पर सी वाटर अगर पूरा वाष्पीकृत हो जाए, यानी कि पूरा वेपराइज्ड हो जाए पानी, तो क्या बचता है, सिर्फ सॉल्ट बचता है। इसीलिए यहाँ पर ये कहा जाता है कि यहाँ पे तकरीबन 10 लाख टन से अधिक नमक यहाँ पर है। इस एरिया में बहुत ज़्यादा नमक की मात्रा है, क्योंकि जो भी वाटर यहाँ पे सॉल्टी वाटर आता है वो वाटर जो है एवोपरेट हो जाता है और सॉल्ट वहाँ पर बचा रह जाता है। तो चलिए आज की वीडियो का प्रश्न देख लेते हैं।
प्रश्न आपसे कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी टेक्टोनिक प्लेट अफार त्रिभुज से संबंधित हैं? आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, Nubian plate, Somali plate, Arabian plate या उपरोक्त सभी। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। अगली वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।